आमतौर पर यह माना जाता है कि लंग कैंसर के लिए धूम्रपान जिम्मेदार है, लेकिन ऐसा नहीं। सेकंड हैंड स्मोकिंग भी फेफड़ों के कैंसर का कारण बन सकती है। जैसी सिगरेट या बीड़ी का धुआँ फेफड़ों में प्रवेश करता है, उससे फेफड़ों के ऊतकों की अंदरूनी परत क्षतिग्रस्त हो जाती है। यह धुआँ कैंसर कारक तत्वों से भरा होता है। इसके संपर्क में आते ही तत्काल फेफड़ों के ऊतकों में बदलाव शुरू हो जाता है। हो सकता है कि शुरुआत में शरीर इस क्षति को ठीक कर ले, लेकिन लंबे समय तक फेफड़ों के ऊतकों का पर इस तरह से हमला उन्हें हमेशा के लिए खत्म कर देता है। इस तरह से हर कश के साथ अंदर पहुँचा धुआँ नए ऊतकों को क्षतिग्रस्त करता रहता है और एक समय के बाद कैंसर होना शुरू हो जाता है। हर साल फेफड़ों के कैंसर से मरने वालों की संख्या प्रोस्टेट, कोलेन, ओवेरियन और स्तन कैंसर से मरने वालों से कहीं ज़्यादा है। इस कैंसर के केवल इस एडवांस स्टेज में पहुँचने पर ही कुछ लक्षण सामने आते हैं। चुपचाप हमले करने वाले इस कर्क रोग का घातक प्रभाव बाद में ही प्रकट होता है। सिगरेट या बीड़ी का हर कश व्यक्ति को लंग कैंसर की ओर धकेलता है। जितने साल से धूम्रपान किया जा रहा है, जोखिम भी उसी के अनुपात में बढ़ता चला जाता है। धूम्रपान बंद करके फेफड़ों के कैंसर का जोखिम बिल्कुल कम किया जा सकता है। फिर भी यह रोग उनको हो सकता है जो बरसों तक सेकंड हैंड स्मोकिंग के एक्सपोजर पर होते हैं। लेकिन सिगरेट और बीड़ी पीने वालों को यह रोग जल्दी पकड़ता है। जो लोग बहुत बरसों तक धूम्रपान करने के बाद इसे छोड़ देते हैं, उन्हें यह रोग होने का जोखिम कम हो जाता है। आइए जानते हैं इसके लक्षण क्या है, यानी लंग कैंसर के लक्षण क्या है। ऐसी खांसी जो ठीक नहीं हो रही हो, खांसी के साथ कम मात्रा में खून निकलना, सांस उखड़ना, सीने में तेज दर्द, गले में खराश के साथ आवाज खरखरी हो जाना, बिना कारण एकाएक वजन कम होते जाना, हड्डियों में दर्द, सिर दर्द, ये तमाम लक्षण हैं इसके। इससे बचने का सबसे अच्छा तरीका है कि धूम्रपान बंद कर दें। उन इलाकों में अधिक देर तक रहना बंद कर दें जहां धूम्रपान के धुएँ से बचना मुश्किल हो। मसलन shopping mall, air conditioner, theatre अथवा लंबी दूरी की यात्री बस में धूम्रपान के साथ साथ अन्य तरह का संक्रमण भी फेफड़ों में जाता है। रेडन गैस के लिए घर के आसपास टेस्ट करा लें। विषैली गैसों के लगातार संपर्क में आने से बचें। यदि किसी कारखाने में काम करते हो जहां विषैली गैस का रिसाव होता हो तो गैस मास्क लगाकर काम करें। इसके अलावा पौष्टिक आहार, अपने भोजन में फल, हरी सब्जियों को शामिल करें। विटामिन्स और मिनरल्स भी सप्लीमेंट्स लेते रहें।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.